अगर आप चार पाँच साल पहले की बात करोगे तो पाँच दस हज़ार में ना कुछ नहीं आता था। मिनिमम octa-core processor आपको तेरह पंद्रह हज़ार ऐसे देखने को मिलते थे और अब ये सात हज़ार में octa-core processor दे रहा है। TECNO Spark Go 2024 2023 में इसका पुराना वर्जन था, उसी को अपग्रेड किया इन्होंने। मेन यूनिट है वो मिल जाती है, एक वारंटी कार्ड है, एक यूजर मैनुअल है, टेन वोट का अडप्टर है, एक USB to type C cable, एक सिम इजेक्टर टूल, साथ में एक क्लियर केस भी दिया गया है जो आजकल हर ब्रांड दे रही है। ये मेरा फेवरेट पार्ट है। फर्स्ट इंप्रेशन smartphone का काफी अमेजिंग सा है, बट थोड़ा सा बड़ा है। वेट अप्रोक्स 180 ग्राम के आसपास है, हैवी फील नहीं होता है। 6.6 इंच की पंच होल Display आती है। लेफ्ट की तरफ पावर प्लस फिंगरप्रिंट है जिसपे एंटी ऑयल कोटिंग है। राइट साइड सिम ट्रे है जिसमें दो नैनो सिम और एक मेमोरी कार्ड आप डाल सकते हो। नीचे की तरफ aux, mic, type C, aux अभी भी दी गई है। स्पीकर, एक स्पीकर ऊपर की तरफ दिया गया है। पीछे की तरफ dual camera और ड्यूल फ्लैश लाइट सेटअप है। आगे की तरफ एक भी फ्लैश लाइट दी गई है। स्पीकर ग्रिल काफी बड़ी सी दी गई है। पूरा ही बॉडी प्लास्टिक बिल्ड में आती है। 8.5 mm की थिकनेस है, कर्व एजेस के साथ आता है। ओवरऑल इसको बॉक्सी डिजाइन दिया गया जो आजकल मार्केट में चल रहा है। पीछे टेक्नो की ब्रांडिंग है। ये मिस्ट्री व्हाइट कलर है, इसका एक ब्लैक कलर भी आता है, बट मिस्ट्री व्हाइट मुझे ज्यादा अच्छा लगा है। इसमें मल्टी कलर इफेक्ट आपको देखने को मिलता है और साथ में एक ब्रश फिनिश भी दी गई है। Let's start with display. Segment first 90 hertz display है विद डायनामिक पोर्ट। आप अपने एग्जिस्टिंग एंड्रॉइड में एड को डाल के आप वर्चुअली डायनामिक पोर्ट का मजा ले सकते हो और सेम ऐसा इन्होंने कंपनी के इनबिल्ट कर दिया है। ये एक्चुअल में डायनामिक पोर्ट नहीं है, बट सॉफ्टवेयर की मदद से ये camera के राइट साइड में क्रिएट हो जाता है। चार्जिंग, कॉल, फेस आईडी इसमें शो होता है। वैसे डायनामिक पोर्ट में सिर्फ चार ही फंक्शंस हैं, इससे ज्यादा आप कुछ नहीं कर सकते, तो ये अ काइंड ऑफ शोपीस आप कह सकते हो, उतना प्रैक्टिकल नहीं है। 720 इंटू 1612 पिक्सल्स के साथ 267 पीपीआई की डेंसिटी आती है। 84.6% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है। 180 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट है। 480 नीट्स की पीक ब्राइटनेस के साथ आती है। एंड इसकी Display ना मोस्टली 90 हर्ट्ज पे ही रहती है। ऑप्शन आता है इसमें 60, 90 और ऑटोमेटिकली भी होता है। जब आप ऑटो सिलेक्ट करते हो तो ये मैक्सिमम 90 पे ही चलती है। इवन रेस्ट मोड में भी 90 हर्ट्ज है। battery ज्यादा कंज्यूम करता है ये। कुछ कुछ एप्स हैं जिसमें 60 हर्ट्ज प्ले करता है, जैसे camera है, यूट्यूब है, जो 90 हर्ट्ज पे जाते ही नहीं है, अदरवाइज हर जगह 90 हर्ट्ज घुसाने की कोशिश करता है। यूनिफॉर्म बेजल्स नहीं दिए गए हैं, साइड में ठीक है बेजल्स, बस ऊपर नीचे थोड़े से बड़े हैं। इसमें मैक्सिमम 720p की आप वीडियोस चला सकते हो। ब्राइटनेस काफी अच्छी है, इंडोर एंड आउटडोर में काम कर पाओगे, बट थोड़ा सा कम फील होता है ब्राइटनेस। कलर्स Display के काफी अच्छे हैं 720 के हिसाब से। अब जब Display की बात हो रही है तो speakers की बात कर लेते हैं। इसमें segment first dual stereo speaker with DTS technology के साथ आता है। डीटीएस की फुल फॉर्म होती है digital theatre system. Company claim करती है कि इसमें सिंगल स्पीकर के मुकाबले 400% ज्यादा वॉल्यूम है। स्पीकर की क्वालिटी प्राइस को देखते हुए डिसेंट इनफ है, आपको सुनने में अच्छा खासा एक्सपीरियंस आएगा, बट क्वालिटी वाली साउंड नहीं।
आठ जीबी की रैम आती है, जिसमें चार जीबी नॉर्मल है और चार जीबी वर्चुअल रैम है, जिसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हो। T six zero six octa-core twelve N M sixty four bit का processor आता है। पीयू है मेल जी फाइव सेवन। मैंने इसमें गीक बेंच भी रन किया था, जिसका score three seventy eight single core, one three eight seven multi core. अब परफॉर्मेंस की बात है तो गेमिंग तो करके देखनी थी, मैंने इसमें बीजीएमआई प्ले किया। बीजीएमआई की ग्राफिक्स बैलेंस जाके अटक गए थे, इससे ज्यादा ऊपर जाके आप यूज नहीं कर सकते। फ्रेम रेट्स मैंने हाई पे रखे थे, नॉर्मल स्मूथ एक्सपीरियंस हुआ था गेम का। हाँ, थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं फ्रेम ड्रॉप हो रहे थे, बट ओवरऑल जो एक्सपीरियंस था वो स्मूथ था। बीजीएमआई जैसा गेम भी मैं इजीली खेल पाऊंगा, बहुत हैवी गेमिंग नहीं कर पाओगे but on an average normal gaming कर पाओगे। नॉर्मल यूजेस में आपको कोई इशू नहीं आएगा, बट हाँ थोड़े से हैवी टास्क करोगे तो कहीं ना कहीं लैग आपको फील जरूर हो जाएगा, क्योंकि processor पावरफुल है बट इतना भी पावरफुल नहीं है। परफॉर्मेंस की बात हो रही है तो battery सबसे इंपॉर्टेंट है। पांच हजार एमएच की battery आती है। सबसे गंदी चीज, इसमें दस वोल्ट का चार्जर दिया गया है। Zero to hundred three point two five hours में कंप्लीट हुआ है, इतना लंबा टाइम। इसमें battery लैप्स दिया गया है, जिसमें battery बूस्ट आता है, अल्ट्रा पावर सेविंग मोड्स आता है, जिसमें छह apps को परमिशन मिलेगी, बाकी सबको ये रिस्ट्रिक्ट कर देगा, जिससे battery बैकअप बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाता है। एक अच्छी चीज है, एआई स्मार्ट चार्ज ऑप्शन आता है। ओवरनाइट चार्जिंग करते हो तो ये आपके पैटर्न को हिसाब करता है। फॉर एग्जाम्पल आप रात को नौ बजे लगाते हो और सुबह सात बजे निकालते हो तो पूरी रात ये एक लिमिट तक चार्ज करेगा, बट जैसे ही सात बजने वाले होंगे तब ये कंप्लीट चार्ज करेगा, जिससे battery खराब होने के चांसेस कम हो जाते हैं। मीडियम टास्क पे ये एक दिन निकाल देगा एंड नॉर्मल टास्क पे आप दो दिन का battery बैकअप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि जब आप फोन लेते हो तो नॉर्मल यूज करते हो, स्टैंड बाय मोड पे तो कहीं डालोगे, बट हैवी टास्क करोगे तो आपको एक दिन में चार्ज करना पड़ सकता है। एंड्रॉइड थर्टीन पे बेस्ड os आता है, गो एडिशन HiOS थर्टीन आता है। os काफी क्लीन है, बहुत सारे प्रीलोडेड apps आते हैं, जैसे यूट्यूब, यूट्यूब म्यूजिक है, म्यूजिक प्लेयर है, स्पॉटिफाई है, फेसबुक है, इनका खुद का प्ले स्टोर है पाम स्टोर करके, और कुछ पेरेंटल कंट्रोल है, कुछ इसका वारंटी वगैरह है। इनका खुद का फोन मास्टर भी है, जिससे आप फाइल क्लीनिंग, रैम क्लीनिंग वगैरह कर सकते हो, तो एक्स्ट्रा कुछ डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। बहुत सारी प्रीलोडेड थीम्स आती हैं, फ्री भी हैं, पेड भी है, और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आप इसमें कस्टमाइजेशन बहुत बड़े लेवल पे कर सकते हो। इनफैक्ट आप डीआईवाई भी कर सकते हो, apps कैसे डिजाइन करना, फॉन्ट वगैरह वो सब आप कर सकते हो। डिजिटल वेलबींग और पेरेंटल कंट्रोल आता है, मतलब आप अपने मोबाइल का पूरा स्टेटस देख सकते हो, कितना कहाँ यूज किया है, और अगर आपका बच्चे वगैरह को यूज कर रहे हैं तो उसमें आप रिस्ट्रिक्शंस भी डाल सकते हो। सेफ्टी फीचर है। स्पेशल फीचर में डायनामिक पोर्ट के आप ऑप्शंस को एडजस्ट कर सकते हो और वर्चुअल रैम को सेट कर सकते हो। गेस्चर भी है, बहुत अच्छे से काम नहीं करता, नॉर्मल काम करता है, स्क्रीन ऑफ में काम नहीं करेगा। इंपॉर्टेंट पार्ट कैमरास के बारे में बात कर लेते हैं। एट एमपी का F two point zero aperture selfie camera है, जिसमें ड्यूल फ्लैश लाइट का ऑप्शन है, काफी ब्राइट है और हाँ वो नोटिफिकेशन वगैरह, चार्जिंग वगैरह भी शो करती है। ड्यूल camera सेटअप है, thirty megapixel F one point eight five aperture wide angle primary camera और zero point zero eight MP depth sensor. Pixel size है one point twelve. Face detection auto focus आता है इसके अंदर। ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन नहीं है, डुअल फ्लैश लाइट का ऑप्शन मिलता है, exposure compensation, ISO control, continuous shooting और एचडीआर का ऑप्शन भी मिलता है। फोर एक्स डिजिटल जूम के साथ auto flash, face detection, filters, touch to focus और एआई camera देखने को मिलता है। Ten eighty P at 30 frame rates तक शूट कर सकते हो। एक स्पेशल शॉर्ट वीडियो मोड भी आता है जिसमें काफी सारी चीजें हैं, काफी सारे फिल्टर्स हैं जो आपको शॉर्ट वीडियो बनाने में काफी हेल्प करते हैं। Beauty mode, portrait mode, super night mode भी देखने को मिल जाता है। ओवरऑल इस पैकेज के हिसाब से डिसेंट camera सेटअप दिया गया है। अलग अलग मोड्स में ये सैंपल दिए गए हैं, बट मुझे उम्मीद नहीं थी कि इतना अच्छा परफॉर्म ये करेगा। आउटडोर में कलर्स थोड़े से ज्यादा वाइब्रेंट हैं, वो थोड़े से कंट्रोल हो सकते थे। इंडोर में काफी अच्छी परफॉर्मेंस है और ये पोर्ट्रेट में भी डिटेलिंग में थोड़ा सा इशू है, बट ओवरऑल एक अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के दे रहा है। स्लो मोशन बस काम चलाऊ है और इसकी नॉर्मल वीडियो अच्छी खासी है। ऑप्टिकल में स्टेबलाइजेशन नहीं है, बट फिर भी अच्छी खासी स्टेबल वीडियो दे रहा है। सिक्सटी फोर जीबी की इंटरनल storage है और जो एक्सपेंड हो सकती है वन टीबी तक एक्सटर्नली। ओटीजी को ये सपोर्ट करता है। network & connectivity की बात कर लेते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है। इसमें dual SIM GSM plus GSM जो फोर जी वोल्टेज को सपोर्ट करता है, फाइव जी इसमें नहीं दिया गया है। ये कुछ बैंड्स हैं जो आपको स्क्रीन पे शो हो रहे हैं जो ये सपोर्ट करता है। WiFi 5, Bluetooth 5.0, fingerprint, light sensor, proximity sensor, accelerometer, compass जैसे सेंसर्स इसमें देखने को मिल जाते हैं। एक और चीज इंपॉर्टेंट है वो है सार वैल्यू। इसमें 1.02 वोट आवर पर किलो की सार वैल्यू है हेड के लिए, बॉडी के लिए 0.905 वोट पर केजी। तो विद इन लिमिट्स ओवरऑल जो एक्सपीरियंस रहा है स्मार्टफोन का वो ठीक ठाक है। नॉर्मल टास्क के लिए आप इसको यूज कर रहे हो तो काफी स्मूथ है, काफी सारी अच्छी फीचर्स दी गई हैं इस प्राइस रेंज के हिसाब से। हालांकि बहुत सारे ऐसे स्मार्टफोन्स हैं जो इस प्राइस रेंज में ऑलमोस्ट सेम फीचर्स ऑफर कर रहे हैं, जैसे इन्फिनिक्स का है। अगर हैवी टास्क की बात करें तो परफॉर्मेंस कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत लैक होती है। स्मूथ एक्सपीरियंस चाहिए तो 90 हर्ट्ज पे चलाना, बट battery सेव करनी है तो 60 हर्ट्ज को प्रेफर करो, परफॉर्मेंस भी अच्छी हो जाएगी और battery भी बच जाएगी। इसके अलावा network & connectivity में थोड़ा सा इशू देखने को मिला है, वो सॉफ्टवेयर अपडेट की मदद से ठीक की जा सकती हैं ये सारी चीजें। conclusion की बात करें तो ओवरऑल इस प्राइस रेंज को देखते हुए स्मार्टफोन काफी अच्छा लगा है मुझे। एक्सपीरियंस है वो स्मार्टफोन का काफी अमेजिंग है। हाँ, छोटे मोटे कॉन्स तो रहते ही हैं हर प्रोडक्ट के अंदर, बट प्राइस को देखते हुए वो कंसिडरेबल भी हैं। बाकी लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां से जाके आप इसको परचेज कर सकते हो। और अगर आपने स्मार्टफोन को लिया है तो हमारे साथ अपना एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कर सकते हो। और वीडियो अच्छी लगी हो तो like, comment and share, channel को सब्सक्राइब कर लेना। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं ऐसी अमेजिंग वीडियो के अंदर।